हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम क्लास फिफ्थ के सब्जेक्ट इंग्लिश के प्रोजेक्ट को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, ड्रॉ और paste two pictures in the given boxes. यहाँ पर ये बॉक्सेस दिए गए हैं और एक एक पिक्चर यहाँ पर बनाकर दी गई है। तो आपको टू टू पिक्चर्स या तो बनानी है या फिर चिपकानी है। तो फर्स्ट है पर्सन। पर्सन कहते हैं व्यक्ति को। तो यहाँ पर इस व्यक्ति की पिक्चर दी गई है। आपको ऐसे ही अन्य दो व्यक्ति की और पिक्चर यहाँ बनानी है तो आप जो है इस तरीके से बना सकते हैं या पेस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है प्लेस। प्लेस का मीनिंग होता है स्थान। किसी भी जगह को हम क्या कहते हैं? प्लेस कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर है स्कूल। स्कूल क्या है? एक प्लेस है, स्थान है, जगह है। तो आपको अन्य दो प्लेसेस की यहाँ पर पिक्चर पेस्ट करनी है या फिर ड्रॉ करनी है। तो जैसे कि यहाँ पर है ये कुतुब मीनार और यहाँ पर ये क्या है? ये है ताजमहल। अब नेक्स्ट है एनिमल। एनिमल मीन्स होते हैं जानवर। एनिमल जानवर को कहते हैं। तो यहाँ पर ये जिराफ है। जिराफ क्या है? जानवर है। तो ऐसे ही अन्य टू एनिमल्स की यहाँ पर पिक्चर पेस्ट कर देंगे या ड्रॉ कर देंगे। तो जैसे कि एलिफेंट है हाथी और लायन है शेर। नेक्स्ट है थिंग। थिंग कहते हैं वस्तुओं को। जैसे कि यहाँ पर है ट्री। ट्री क्या है? एक थिंग है। तो आपको जो है बच्चों ऐसे ही अन्य कोई भी दो थिंग की यहाँ पर पिक्चर पेस्ट करनी है या फिर बनानी है। तो आप जो है जैसे कि यहाँ पर ये है कार और ये है फुटबॉल। तो आप जो है अपनी चॉइस से किसी भी कोई सी भी दो थिंग्स की यहाँ पिक्चर बना सकते हैं। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर टू है, draw your hand on a paper. आप बच्चों एक पेपर पर अपने हैंड को छापेंगे यानी कि ड्रॉ करेंगे। Write eight sound words in each finger. और प्रत्येक उंगली में आपको एट साउंड के वर्ड्स लिखने हैं। फॉर एग्जाम्पल उदाहरण है जैसे कि B A T bat, M A T mat etcetera. B A T bat में एट साउंड है, एम ए टी मैट में भी एट साउंड है। तो ऐसे ही आपको जो है वर्ड्स यहाँ पर फिंगर्स पर लिखने हैं। तो आप जो है इस तरीके से लिख सकते हैं जैसे कि वर्ड है R A T rat, rat means चूहा, M A T mat means चटाई, B A T bat, bat means बल्ला, C A T cat means बिल्ली, H A T hat, hat means होता है टोप। तो इस तरीके से बच्चों आप जो है यहाँ ड्रॉ कर सकते हैं। तो इसी के साथ आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई वर्कशीट के साथ। If you like this video please like and share, and if you are new on this channel please subscribe the channel. Thank you.